हेलो दोस्तों, Milk producing animals यानी मिल्क एनिमल्स को dairy Industry का बैकबोन माना जाता है, जैसे कि cow, buffalo, goat and camel. Goat और camel milk न्यूट्रिशियस तो होते हैं, लेकिन इंडिया में इनकी प्रोडक्शन बहुत कम होती है और Cow milk और Buffalo milk की प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए इंडिया में Cow और Buffalo पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। इंडिया में Milk का मेजर सोर्स Buffalo है, लगभग more than half milk production. लेकिन वर्ल्ड में Milk का मेजर सोर्स Cow है, लगभग पचासी परसेंट। इंडियन Cow का साइंटिफिक नेम बोस इंडिकस है, जिसे जेबू भी कहते हैं, जैसे कि साहिवाल, रेड सिंधी, गिर, हरियाणा। इंडियन Buffalo का साइंटिफिक नेम बुबेलस बुबेलिस है, जिसे वाटर Buffalo भी कहते हैं, जैसे कि मुर्रा, जाफराबादी, नीली रावी और सुरती। दोस्तों, पूरे वर्ल्ड में लगभग एक पॉइंट चार बिलियन कैटल्स हैं और एक सौ पचासी पॉइंट दो नौ मिलियन Buffalo हैं, जिसमें से अप्रोक्सीमेट एक सौ उन्यासी पॉइंट सात पाँच मिलियन Buffalo एशिया में हैं। It means सत्तानवे परसेंट Buffalo एशिया में हैं और इंडिया में एक सौ पाँच पॉइंट एक मिलियन Buffalo हैं, जो कि वर्ल्ड population का छप्पन पॉइंट सात परसेंट है। इंडिया में अप्रोक्सीमेट एक सौ बानवे पॉइंट चार नौ मिलियन कैटल्स हैं और अप्रोक्सीमेट एक सौ अड़तालीस पॉइंट आठ छह मिलियन Goat हैं। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और e dairy चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन आपको जल्द ही मिल जाएं।